शानदार वैकेंसी है Nursing फील्ड से एंड ये वैकेंसी सेंट्रल गवर्नमेंट से है। Hello everyone, welcome back to Nursing Recruitment Academy. Guys, ये वैकेंसी आया है national institute of Sowa Rigpa Leh से, यानी कि लद्दाख से वैकेंसी है। सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑर्गेनाइजेशन है जो कि अंडर में आता है ministry of AYUSH, government of India के, ठीक है। एंड यहाँ से Nursing के फील्ड से बड़ी बड़ी वैकेंसी जो है निकला गया है एंड जीएनएम और बीएससी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। देखिए ये अप्लाई स्टार्ट हो चुका है सेकेंड सितंबर से थर्ड अक्टूबर तक आप अप्लाई कर पाएंगे। एंड आपको दो स्टेप में जो है अप्लाई करना है। पहले तो इस ईमेल आईडी में जो दिए गए फर्स्ट ईमेल आईडी, इसमें जो है आपको एक PDF सेंड करना होगा जिसमें आपका एप्लीकेशन फॉर्मेट के साथ सारे डॉक्यूमेंट्स सेल्फ अटैच रहकर एक PDF जो है बनाना होगा एंड उसके बाद सेंड करना होगा। एंड सेकेंडली जो है आपको hard copy application format fill करने के बाद सारे रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करना है। कोई भी एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर नहीं है। एंड उसके बाद जो है ये एड्रेस दिया गया है director national institute of Sowa Rigpa Leh, इस एड्रेस में जो है आपको सेंड करना होगा हार्ड कॉपी, ठीक है। सो यहाँ पर दो स्टेप है अप्लाई करने के लिए, कैसे अप्लाई करना है मैं आपको बता चुका हूँ, एड्रेस भी दिखा चुका हूँ। एंड अभी चलिए पोस्ट एंड सारे क्वालिफिकेशन जो भी है देख लेते हैं, कितने पोस्ट है, ठीक है, एंड कौन कौन सा पोस्ट है StaffNurses के अलावा Nursing के फील्ड में। सो, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, फर्स्ट वैकेंसी है Nursing सुपरिटेंडेंट और मैट्रन की एक पोस्ट है एंड StaffNurse की वैकेंसी पे लेवल सिक्स रहेगा। टोटल तीन पोस्ट है, यानी कि Nursing फील्ड से यहाँ पर StaffNurse और मैट्रन और यानी कि Nursing सुपरिटेंडेंट का वैकेंसी है। तो यहाँ देखिए StaffNurses की वैकेंसी है जो कि पे लेवल जिसका सिक्स रहेगा, यानी कि थर्टी फाइव प्लस थाउजेंड जो है बेसिक पे रहेगा विथआउट एनी अलाउंसेस, यानी कि अलाउंसेस मिलाकर आपके जो है सैलरी इनिशियल सैलरी साठ से सत्तर हज़ार रुपये रहेगा। सो यहाँ पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, यानी कि परमानेंट वैकेंसी है, कंट्रेक्चुअल बेसिस में नहीं है। टोटल तीन पोस्ट है यूआर में ही, यानी कि सारे कैंडिडेट्स यूआर में अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप S C S T reserve category है तो फिर यहाँ पर रिजर्वेशन कोई नहीं है, आप यूआर में अप्लाई कर सकते हैं। टोटल तीन पोस्ट है and maximum age thirty years रहेगा। एंड ग्रुप बी की ये जो है नॉन गैजेटेड पोस्ट है। Education qualification BSc Nursing के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। अगर आप बीएससी और पोस्ट बेसिक बीएससी कैंडिडेट हैं तो फिर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, फ्रेशर कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप जीएनएम कैंडिडेट है तो फिर जो है दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। कोई भी स्टेट Nursing काउंसिल से रजिस्टर्ड होना चाहिए अप्लाई करने के लिए। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, यानी कि परमानेंट वैकेंसी है। सो यहाँ पर सेकेंड वैकेंसी है मैट्रन की, यानी कि Nursing सुपरिटेंडेंट, जिसका पे लेवल सिक्स रहेगा एंड यूआर में एक पोस्ट है। मैक्सिमम एज थर्टी ईयर्स है, लेकिन एज रिलैक्सेशन रहेगा based on different categories. Group B की वैकेंसी है एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर बीएससी Nursing रहेगा। एक्सपीरियंस उनके लिए जो है मैंडेटरी नहीं है, जो कि जो भी डिग्री कैंडिडेट है, अगर आपने जीएनएम किया है तो फिर दो साल का एक्सपीरियंस कंपलसरी चाहिए। एंड कोई भी स्टेट Nursing काउंसिल से रजिस्टर्ड होना चाहिए बस। यहाँ पर देखिए सिलेक्शन कैसे रहेगा, हंड्रेड परसेंट बाय प्रमोशन, यानी कि कोई भी अगर पहले से यहाँ पर नौकरी में है, यानी कि NISR में, एंड उनके प्रमोशन के माध्यम से जो है ये पोस्ट फिल किया जाएगा। अगर प्रमोशन के लिए एलिजिबल कैंडिडेट नहीं तो फिर डेपुटेशन बेसिस में फिल किया जाएगा। अगर डेपुटेशन में कोई भी अप्लाई नहीं करता है तो फिर जो है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यानी कि फ्रेशर कैंडिडेट को भी ये पोस्ट ले लेकर जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैक्सिमम एक्सपीरियंस को जो है देखेंगे, अगर उस कैंडिडेट के पास एक्सपीरियंस है एक नहीं। सो यहाँ पर प्रमोशन, अगर प्रमोशन फेल होता है, डेपुटेशन डेपुटेशन फेल है तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस में जो है यहाँ पर रिक्रूटमेंट किया जाएगा। सो StaffNurse और Nursing सुपरिटेंडेंट का दो पोस्ट है। जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं ऑफलाइन आपको अप्लाई करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्मेट मैं आपको दिखा दूंगा, आप हमारे telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक जो है दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। नेक्स्ट वैकेंसी है फार्मासिस्ट की, बी फार्मा और डी फार्मा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन डी फार्मा कैंडिडेट के लिए टू साल टू ईयर्स का जो है एक्सपीरियंस कंपलसरी चाहिए। यहाँ पे पैरामेडिकल का और भी वैकेंसीज है, लाइक रेडियोग्राफर, लैब टेक्नीशियन, उनका भी जो है वैकेंसीज है। सो, अगर आपका कोई दोस्त है जो कि पैरामेडिकल कैंडिडेट हैं, ज़रूर ये वीडियो शेयर कीजिएगा उनके पास, सो that वो भी अप्लाई कर पाएंगे। उनके भी जो है वैकेंसी से कई सारे निकले हैं, ठीक है। एंड ये वैकेंसी लेबोरेटरी टेक्नीशियन का है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ट्वेल्थ के बाद अगर उन्होंने डिप्लोमा किया है लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में तो फिर वो अप्लाई कर पाएंगे। एंड चलिए ये देखिए एप्लीकेशन फॉर्मेट है ये, जो कि अवेलेबल होगा हमारे telegram channel में, वहाँ से आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। व्हाट्सएप का लिंक जो है दिया गया है, WhatsApp Channel का लिंक, वहाँ से भी जो है डाउनलोड कर सकते हैं आप ये PDF application format. व्हाट्सएप का चैनल जो है नया खुला गया है, जो कि अपडेट आया है व्हाट्सएप से, वहाँ से ज्वाइन होकर आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। गाइस इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आगे भी वैकेंसी के इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए लेकर आएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.